अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले आड हमें कुछ याद क्यो नहीं आ रहा है कि अपने सब हुआ क्या एन्हें आप जरेंगर इसा थाहिए देखिए मुझे लगता है सक पर चोट लगने की वज़े से ने पार्शली अमीजिया हुआ है क्या जिया परचिंता की कोई बात नहीं है आप लुग बस इतना ध्यान रखिए कि इनके दिमाग पर किसी तरह का कोई दवाब ना है यह जो भी कह रहे हैं अभी आप मान जाए इन्हें हराम की शक्त जरूगत है फिल्हार नर्स को छोड़के जा रहा हूं उनकी देखाल करेगी थैंक्यू डॉक्टर हमेश हमेश सिर्फ इतना याद है कि देव और मुहिनी की शादी तए हुई थी और तैयारियां में शुरू हो गई थी कि देव और मुहिनी की अभी आप चिंदा मत कीजिये बस आराम कीजिये सब कुछ ठीक हो जाएगा अच्छा है देव और मुहिनी की शादी हो गई कि अच्छा है अच्छा झादी हो गजए अच्छा ओगे एना जी झादा झादाज जी टादाज जी टादाज यह दादा जी ऐसे कैसे बात कर रहे हैं? ऐसा कैसे हो सकता है? चमगू ने दादा जी पर चान लेवा वार किया था वो फिर भी जिन्दा कैसे रह सकते हैं? लेकिन इस पार इस पार अभा नहीं हो सकती तो फिर दादा जी का रूप लेकर कौन आया? कौन है वो? हमें उनका शरीर ढूणना होगा तभी ये पहीली सुल्चे की पारियों के नीचे जाडियों के पीज भी होस पड़े थे इसा कैसे हो सकता है? जिस जगा उचमकादा रूपा को लेकर गया था वहां दादाजी काई कैसे मिल सकते हैं? हुआ है जगा उचमकादा ये पीजे रहां प्रेकर अर्चमकादा ठाड़ी aव चुमकादड़ का पंच पंच इसका मतलब चमगू यहां गिरा था उसकी बॉड़ी यहां थी मगर वो तो दादाजी के साथ किरा था तो दादाजी कैसे इसका मतलब जो घर आया है वो दादाजी ही है दादाजी जिन्दा है बगर उनकी याददाष्ट कैसे जा सकती है? अपने मतलब का सब कुछ याद है राकी कुछ भी नहीं मरने से पहले हमने उनकी आखों में प्राश्चित दिखा था बगर अब जो खर वापस आया है उनकी आखों में न पच्टावा है न शर्म अब हमारे पास हमारी पूरी शक्तिया हैं अगर दादा जी ने हमसे जूट कहा था और उन्हें अपनी कल्ती का कोई अहसास नहीं, कोई पच्टावा नहीं तो आज होली के दिन हम उन्हें उनकी कर्मों की सजा देंगे हम ये दादा जी का सच पता गरना पड़ेगा इसने हमें नाके जोप में देख लिया क्या देव तुम यहां क्या गर रही हो अच कई बोले नाथ, देव ने कुछ नहीं देखा हमने पूछा कि यहां क्या रही हो तुम कहीं दादाजी को तुमने? क्या कि यह तुम्द रिए हो इसका मतलब कही तुमने भागा पॉल गुस्ट ने गर्म मतलब काहीं तुमने तुमने घादाजी को हमे घरवालों सब्ताना होगा प्रियुकू। इनमा खराब हो गया तुम्हारा। मैं तो यह देखना आए था कि दादा जी यहां कैसे पुचए। वह शमगादर तुम्हें यहां लेकर रहाया था। फिर दादाजी कैसे। जैट ली। हम भी तो यही सोचते हुआ यहां हैं ? कहीं वो चमगादर दादा जी को भी यहां लेकर तो नहीं आया था? जो भी है. लेकिन तुम क्यों चानबिन कर रहे हैं? वो मेरे दादा जी है. जैसे बाते गर रहे हो तुम? हा? अब हम तुमारी पत्नी है तो वो हमारे दादा ससुर हुए ना जी? देखिये जी, अब जितना तुम अपने घरवालों का ध्यान रखोगे ना जी, उतना तो हमें भी रखना पड़ेगा ना जी? यह क्या जी लगा रखा तुम्हें? अब आदा डाल लो जी, पत्नी है हम तुम्हारे. इची, ओजी, लो जी, सुनो जी, बाते तो करेंगे ना? है ना जी? तुम से बात करना याने की पहंस के आगे पीन बचाना. अब रामलाल ये घरवालों को पिलाता हूँ. आरे होली मुबारक जो है, हाकी दीजी हम इंतजार कर रहे हैं आपका. तुम्हारा असली चहरा आज हम सब के सामने बाहर लाकर रहेंगे. देखे इश्क की दास्ता नागमणी सुमवार से शनिवार रात साधे 9 बजे दंगलपले आप पर.